अयोध्या में राम मंदिर के सवाल पर आरएसएस की तरफ से बड़ा बयान आया है। दरअसल मुंबई में आरएसएस की अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल की तीन दिन की बैठक के समापन पर आरएसएस के सरकार्यवाह भैया जी जोशी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए सामने आए और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भैया जी जोशी की तरफ से कहा गया, जरूरत पड़ी तो फिर आंदोलन करेंगे राम मंदिर के लिए, जरूरत पड़ी तो एक बार फिर राम मंदिर के लिए आंदोलन किया जाएगा। भैया जी जोशी ने यह भी कहा कि कोर्ट समाज की भावनाओं को समझे। कानून बनाने के मुद्दे पर भैया जी जोशी की तरफ से साफ किया गया कि देखिए, अगर कोई विकल्प नहीं बचता है तो फिर आज नहीं तो कल सरकार को कानून तो बनाना ही होगा, लेकिन सरकार को कानून कब बनाना है ये फैसला खुद सरकार लेगी। कुल मिलाकर राम मंदिर के मुद्दे पर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आरएसएस के सरकार्यवाह भैया जी जोशी की तरफ से क्या कुछ कहा गया, एक बार फिर से जरा सुनिए आप।
लगभग 30 वर्षों से इस आंदोलन में हम सब लोग उतरे हैं। स्वाभाविक रूप से समाज की अपेक्षा है कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर बने। कानूनी कुछ बाधाएँ अवश्य है और हम अपेक्षा कर रहे हैं कि न्यायालय इसमें और हिंदू समाज की भावनाओं को समझकर न्याय देगा, ऐसा हमारा विश्वास है।
तो सुन रहे थे आप आरएसएस के सरकार्यवाह भैया जी जोशी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राम मंदिर के मुद्दे पर जब उनसे सवाल पूछा गया तो उनकी तरफ से कहा गया कि देखिए, 30 साल पुराना ये आंदोलन राम मंदिर का और इसमें हिंदू समाज ने प्रतीक्षा बहुत साल तक की है। खुद सुप्रीम कोर्ट में ही पिछले 7 साल से जो मामला लटका हुआ है और ऐसे में उम्मीद ये की जा रही थी कि 29 अक्टूबर को जब सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई होगी तो शीघ्र अतिशीघ्र कोई फैसला आएगा, दिवाली से पूर्व कोई शुभ समाचार मिलेगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मामला सुनने से ही इनकार कर दिया, अनिश्चित काल के लिए इस मामले को टाल दिया। और सुप्रीम कोर्ट का यह कहना कि हमारी प्राथमिकताएं अलग हैं, ये करोड़ों हिंदू समाज की आस्था से जुड़े हुए मुद्दे को प्राथमिकता में ना गिनना सुप्रीम कोर्ट का दरअसल हिंदू समाज को अपमानित करने जैसा है। सबकी इच्छा है राम मंदिर बने। कुल मिलाकर अयोध्या जमीन विवाद, ये पूरा मामला है क्या, जरा ये समझिए। अयोध्या का जमीन विवाद है क्या? अयोध्या विवाद हिंदू मुस्लिम समुदाय के बीच तनाव का बड़ा मुद्दा है। अयोध्या की विवादित जमीन पर राम मंदिर होने की मान्यता है। मान्यता है कि विवादित जगह पर भगवान राम का जन्म हुआ था, राम जन्मभूमि इसे माना जाता है। हिंदुओं का दावा कि राम मंदिर तोड़कर बाबरी मस्जिद बनाई गई। राम मंदिर को 1530 में बाबर के सेनापति मीर बाकी ने गिराकर मस्जिद बनाई थी। 90 के दशक में राम मंदिर के मुद्दे पर देश का जो राजनीतिक माहौल है वो गरमाया गया था। और अयोध्या में 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को कार सेवकों ने विवादित ढांचे को गिरा दिया था।
तो ये अयोध्या का जमीन विवाद, अयोध्या में विवादित जमीन पर रामलला की मूर्ति विराजमान है, लेकिन वो टाट में। भव्य राम मंदिर उस जगह पर बनने का इंतजार जो करोड़ों हिंदू कर रहे हैं, जिनकी आस्था का मुद्दा है। और आज इस मामले पर जो फिलहाल मामला अदालत में चल रहा है, जिसमें 2010 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। सितंबर 2010 का इलाहाबाद का इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला इस मामले पर 2.77 एकड़ की जो विवादित भूमि है उसे लेकर ये कि तीनों पक्षों में बराबर बांट दिया गया जमीन को। राम मूर्ति वाला जो पहला हिस्सा है वो रामलला विराजमान को दिया गया, राम चबूतरा सीता रसोई वाला दूसरा हिस्सा निर्मोही अखाड़े को दिया गया और तीसरा हिस्सा जो है वो सुन्नी वक्फ बोर्ड को देने का फैसला लिया गया। हाईकोर्ट के फैसले को हिंदू मुस्लिम पक्ष दोनों की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। देखिए कुल तीन पक्ष हैं इसमें, दो हिंदू पक्ष, एक मुस्लिम पक्ष, और तीनों ही पक्ष फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। तीनों पक्षों ने इस पूरी जमीन पर अपना पूरा दावा ठोका है। अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट में, तो 2010 में इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला, जिसके बाद इस मामले को चुनौती दी गई और 2011 से मामला सुप्रीम कोर्ट में है। अब राम मंदिर पर आरएसएस की तरफ से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो बड़ी बात कही गई है वो यही कि जरूरत पड़ी तो आंदोलन फिर से होगा, समाज की भावनाओं का ख्याल रखे कोर्ट। और एक बार फिर अदालत से विनती की गई है इस मामले पर कि अदालत जो है वो प्राथमिकता में लाए अपनी इस मुद्दे को, इस पर जल्दी सुनवाई करे। कानून बनाने को लेकर साफ कर दिया गया है कि अगर कोई विकल्प नहीं बचता तो फिर आज नहीं कल कानून तो बनाना ही होगा, लेकिन कानून कब बनेगा ये सरकार फैसला लेगी। आरएसएस प्रमुख कह चुके हैं पहले ही कि कानून सरकार बनाए, लेकिन कानून सरकार कब बनाए इसे लेकर आज भैया जी जोशी की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें कहा गया कि कानून कब बनेगा यह फैसला तो सरकार को लेना है। आरएसएस की ओर से लगातार मंदिर के लिए बयान आ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ संत समाज वीएचपी के झंडे तले सरकार से कानून बनाने की मांग कर रहा है। 3-4 नवंबर में दिल्ली में, मतलब कल और परसों शनिवार रविवार को दिल्ली में 3000 संतों की बैठक हो रही है। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के सांसद हैं राकेश सिन्हा, जो कह रहे हैं कि वो राम मंदिर के मुद्दे पर प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आएंगे। और वहीं आज आरएसएस की तरफ से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है तो एक बार फिर विनती न्यायालय से की जाती है कि वो हिंदू की भावनाओं को समझे, आस्था से जुड़ा हुआ मुद्दा, इसे प्राथमिकता दे अदालत। फौरन लौट रहे हैं, रहिए हमारे साथ।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।